Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ लेसन प्लान micro teaching का, और हमारी जो स्किल रहेगी वो है सहायक शिक्षण सामग्री यानी कि TLM, teaching learning material. किसी भी स्किल को हम स्टार्ट करें उससे पहले हमें बनानी होती है उसकी एक निरीक्षण अनुसूची। तो सबसे पहले हम टीएलएम की निरीक्षण अनुसूची देखेंगे। सबसे ऊपर हम हेडिंग लिखेंगे सहायक शिक्षण सामग्री कौशल, उसके नीचे निरीक्षण अनुसूची। इसमें चार कॉलम बनाए जाएँगे। सबसे पहले क्रम संख्या, दूसरा व्यवहारगत घटक, तीसरा निर्धारण मापनी। उसमें दो कॉलम बनेंगे, हाँ और नहीं के। व्यवहारगत घटकों की बात करें तो इसमें सात घटक हैं। सबसे पहले, सबसे पहला जो है वो है स्वनिर्मित। आपका जो टीचिंग लर्निंग मटेरियल है वो आपने खुद से बनाया है या फिर उसे मार्केट से परचेस किया है। अगर कि आपने खुद से बनाया होगा तो वो हाँ में टिक होगा और नहीं बनाया होगा तो वो नहीं में टिक होगा। आपको ध्यान यही रखना है कि इसमें स्वनिर्मित का घटक दे रखा है तो आपको उसे अपने हाथ से ही बनाना है। दूसरा प्रभावशाली, दूसरा जो घटक है वो है प्रभावशाली। आपने जो टीचिंग लर्निंग मटेरियल बनाया वो कितना इफेक्टिव था, बच्चे उसे देखने में इंटरेस्टेड थे और कितना ज़्यादा इफेक्ट डाल रहा था वो बच्चे के ऊपर। क्योंकि हम कोई भी चीज़ बनाते हैं जब तक वो प्रभावशाली नहीं होती है बच्चे उसमें इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। तो इसमें भी दो कॉलम है, हाँ या नहीं के। अगर वो प्रभावशाली होगा तो टीचर उसके ऊपर हाँ में टिक कर देंगे। रोचकता, आपने जो टीएलएम यूज़ किया वो इंटरेस्टिंग कितना था, क्योंकि अगर आप किसी चीज़ को इंटरेस्टिंग बनाएँगे तभी बच्चे उसमें इंटरेस्ट लेंगे और बच्चे कठिन से भी कठिन टॉपिक को ईजीली समझने के लिए उत्सुक रहेंगे। तो आपका जो टीएलएम है वो बहुत ज़्यादा रोचक होना चाहिए। फोर्थ पॉइंट है अर्थपूर्णता या फिर प्रासंगिकता। आपने जो टीएलएम यूज़ किया वो उसका कितना मीनिंग था और कितना प्रासंगिक था। ऐसा तो नहीं था आप टॉपिक कुछ पढ़ा रहे हैं और उससे रिलेटेड वो जो आपने टीएलएम यूज़ किया है वो ना हो। फिफ्थ पॉइंट रहेगा शिक्षण सामग्री टांगने का उपयुक्त स्थान। आप जब एक टीएलएम अपनी क्लास में लेकर के जाएँगे तो उसको ठीक से टांगने का आपने क्लास में अरेंजमेंट किया है या नहीं, ये भी एक घटक है। तो इसका भी आपको बहुत ध्यान रखना है। सिर्फ एक सुंदर सा टीएलएम बना करके आपको नहीं चले जाना है, उसके साथ साथ आपको ये भी व्यवस्था बनानी है कि आप उसे ठीक तरीके से शोकेस कर पा रहे हैं या नहीं, और उसके लिए आपको टांगने के लिए उपयुक्त सामग्री का भी प्रबंध करना होगा। सिक्स नंबर पे संकेतक का प्रभावशाली प्रयोग, क्योंकि आप एक टीएलएम को यूज़ करेंगे तो आप उसे उंगलियों से शो नहीं कर सकते कि आपको कोई भी पॉइंट बताना है तो आप उसे उंगली से बता रहे हैं, उसके लिए आपको एक पॉइंटर यूज़ करना होगा। आप कितना अच्छे से पॉइंटर का प्रयोग कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि पॉइंटर की जहाँ आवश्यकता नहीं है आप वहाँ पर भी उसे यूज़ कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप एक संकेत का संकेतक का प्रभावशाली प्रयोग करेंगे।
और जिस भी तरह के तरीके से आप उसे यूज़ करेंगे, टीचर उसके आगे टिक कर देंगे। स्पष्ट दृश्यता, जैसे कि हम जानते हैं किसी भी क्लास में एटलीस्ट चालीस बच्चे, तीस बच्चे तो होते ही हैं। तो आपने जो भी टीएलएम बनाया है वो इतना ज़्यादा स्पष्ट होना चाहिए देखने में कि जो पीछे के बच्चे बैठे हुए हैं ना, वो उन्हें वहाँ से भी नज़र आए। सिर्फ आपको आगे वाले बच्चों को ध्यान में नहीं रखना है, जो बच्चे पीछे बैठते हैं आपको उन्हें भी ध्यान में रखते हुए अपना टीएलएम बनाना है। इसके बाद एक पर्यवेक्षक टिप्पणी आएगी और पर्यवेक्षक हस्ताक्षर आएँगे। ये सब देखने के बाद टीचर एक टिप्पणी लिखेंगे कि आपने किस तरीके से उसका उपयोग किया टीएलएम का, और अपने साइन कर देंगे। फिर अगर हम मेन कंटेंट की बात करें तो वो कुछ इस तरीके से स्टार्ट होगा। सबसे पहले दिनांक हम डालेंगे। दिनांक जिस भी दिनांक में हम ये लेसन प्लान पढ़ा रहे हैं हम वो दिनांक डाल देंगे। इसके बाद हम कक्षा डालेंगे। जो micro teaching होती है वो अपनी ही क्लास के बच्चों में की जाती है, इसलिए इधर हम समकक्ष डाल देंगे। कौशल हम कौन सा उपयोग कर रहे हैं? सहायक शिक्षण सामग्री। कौन सा यूज़ कर रहे हैं? विज्ञान। प्रकरण हमारा क्या है? स्वाद कलिकाएँ। चक्र फर्स्ट कालांश छः मिनट। इसके बाद हम एक विशिष्ट उद्देश्य लिखेंगे, सहायक शिक्षण सामग्री कौशल के व्यवहारगत घटकों का विकास करना। फिर हम एक उद्देश्य कथन लिखेंगे, आज हम लोग स्वाद कलिकाएँ के बारे में, कलिकाएँ के बारे में अध्ययन करेंगे। विषय वस्तु में विषय वस्तु में वो आएगा जैसे कि आपने स्वाद कलिकाएँ टॉपिक लिया है तो एक चार्ट जो अपनी क्लास में आप यूज़ करेंगे बच्चों को पढ़ाते समय, अपनी क्लास में आप ले जा करके सबसे पहले उसे टांगेंगे और उसी से आप पढ़ाना स्टार्ट करेंगे। वही सेम चार्ट आपको विषय वस्तु में यहाँ पर चिपकाना है। आप चिपका भी सकते हैं या फिर अपने हाथ से बना भी सकते हैं। तो मेरा जो स्वाद कलिकाएँ टॉपिक था, मैंने ऐसा चार्ट बनाया था, तो सेम मैंने इधर वही चार्ट रिपीट कर दिया है। मैंने अपने हाथों से बना दिया, आप चिपका भी सकते हैं, अलग पेपर पे बना करके आप चिपका भी सकते हैं। तो विषय वस्तु में आपका टीएलएम आ जाएगा। फिर छात्राध्यापिका क्रिया में क्या आएगा कि आप इस चार्ट को अपनी लैंग्वेज में एक्सप्लेन करेंगे, आप समझाएँगे बच्चों को। इसको समझाने के बाद ये मेक श्योर करना है आपको कि आपने जो भी चार्ट में शो किया है, जितने भी आपने लेबलिंग करी है, वो सारे इस सब में आ जाएं और उसके फंक्शंस आ जाएं। तो छात्र अध्यापिका क्रिया में आपको यही करना है कि जो आपने टीएलएम यूज़ करा है उसको समझाना है। छात्र अनुक्रिया में क्या करना है कि बच्चे इसमें कुछ नहीं करेंगे, बच्चे आपको ध्यानपूर्वक समझेंगे। तो इधर आप लिख देंगे छात्र ध्यानपूर्वक समझेंगे। इस तरीके से आपका टीएलएम की पाठ योजना फिनिश हो जाएगी। Thank you.